The shadow of a vertical tower AB on level ground is increased by 10 meter when the altitude of the sun changes from 45 degree to 30 degree. Find the height of the tower and give your answer correct to one tenth of a meter. यार one tenth of a meter मतलब टू decimal places तक आंसर देना है भाई। क्या बोल रहे हैं? The shadow of a vertical tower AB, एक टावर है, ये टावर AB, A B, अब इसकी शैडो बन रही होगी। समझो सन यहां पर है, अभी सन का एल्टीट्यूड चेंज हो रहा है, ध्यान से देखना, सन का एल्टीट्यूड चेंज हो रहा है। अभी समझो सन यहां पर है, ठीक है, ओके, सन यहां पर है, थोड़ी देर बाद सन ऊपर चला गया, थोड़ी देर बाद सन जो है वो ऊपर चला गया, ठीक है। तो ये सन क्या करेगा, इस पे अपनी शैडो बनाएगा कि नहीं बनाएगा? हम्म, या एल्टीट्यूड जो है मतलब ऊपर नीचे हो रहा है कुल मिला के, है ना। अब एक बात समझो, अगर सन को शैडो बनानी है तो कैसे बनाएगा सन शैडो, तो बताएगा? इस तरीके से नहीं बनाएगा, यूं देखो, इस तरीके से सन शैडो नहीं बनाएगा। यहां पर जब आप इसको कनेक्ट कर दोगे, जब आप इसको कनेक्ट कर दोगे, है ना, so this will be, this will be shadow. Yes और नो, किस किस को आया समझ में? ये टावर है, सन ने इस तरीके से ऊपर से रेज आ रही है सन की, तो ये शैडो बन जाएगी, यस और नो। इसमें देखो डायग्राम बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, अति आवश्यक डायग्राम बनाना ना, शैडो कुछ इस तरीके से आएगी, ठीक है। अब सन अगर समझो ऊपर है, सन अगर समझ लो ऊपर है, फॉर एग्जाम्पल हमें नहीं पता ऊपर है, हम मान लेते चलो सन अगर ऊपर है, ऊपर होगा तो शैडो कैसे बनेगी, देखो यूं कुछ इस तरीके से बनेगी, नहीं बनेगी। तो इनिशियली ये पोजीशन है, दिस इज इनिशियल पोजीशन, इसको मैं आई लिख देता हूं, दिस इज फाइनल पोजीशन, इसको मैंने एफ लिख दिया। सन का एल्टीट्यूड चेंज हो रहा है 45 डिग्री से 30 डिग्री, देखो दिस एंगल इज 45 डिग्री, ये सन पहले यहां पर था, शैडो बन गई, ये है 45 डिग्री, ठीक है। The shadow of this tower AB is increased by 10 meter, ध्यान से देखेंगे, is increased by 10 meter when the altitude of the sun changes from 45 to 30। ध्यान से देखिए, बताओ ये 45 डिग्री है तो ये 30 डिग्री होगा कि नहीं होगा? एंगल बड़ा छोटा समझते हो क्या? ये वाला एंगल बड़ा है, ये वाला एंगल छोटा है, किस किस को फीलिंग आ रही है? ये कौन कौन समझ पा रहा है? यस और नो, यस और नो, ये कौन कौन समझ पा रहा है कि बड़ा एंगल 45 डिग्री है, छोटा एंगल 30 डिग्री है? The altitude of the sun, altitude मतलब ये हाइट, अगर नीचे से ऊपर जा रहा है या ऊपर से नीचे जा रहा है, अगर सन ऊपर से नीचे आ रहा है, इसमें ऐसा क्लियर नहीं लिख के दिया हुआ है, लेकिन ये आपको खुद को एनालाइज करना पड़ेगा कि सन ऊपर से नीचे आ रहा है। पहले एल्टीट्यूड सन का कितना था, 45 डिग्री, फिर सन कुछ इस तरीके से एंगल बनाएगा तो ये आ गया 30 डिग्री, ठीक है। When this thing happens the shadow increases by 10 meters, मतलब कुल मिला के अगर मैं सीधे शब्दों में बोलूं तो ये 10 मीटर है, ये वाली लेंथ जो है ये 10 मीटर है, ये किस किस को समझ में आया? ये लेंथ 10 मीटर है, किस किस को समझ में आया? मेरे हिसाब से आ गया होगा, ठीक है। आपको ये डायग्राम समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ मुझे ध्यान से। अब इस डायग्राम को उठा करके हम यहां कर देते हैं, ठीक है भैया, ये आ, ठीक है, ये रहा हमारा सन वन सब बना दिया अपन ने, बढ़िया हो गया डायग्राम एक नंबर, ठीक है। हाँ डायग्राम बढ़िया बन, डायग्राम अच्छा बनना चाहिए हमेशा, ठीक है। अब देखो आप, ये एंगल 45 डिग्री है, ये एंगल 30 डिग्री है। अभी बोल रहा है find the height of the tower, हम कहते हैं let the height is h, let the height is, इसको हमने एच मान लिया, और अगर ये एच है तो हम कह देंगे इन छोटू ट्राइंगल, जो छोटा ट्राइंगल है इसको हमने एक्स मान लिया, ये लेंथ को हमने एक्स मान लिया, सही है क्या, इसको मैंने एक्स मान लिया, तो खत्म। इन ट्राइंगल ए आई बी हम लिखेंगे इन ट्राइंगल ए आई बी, हाँ जी, इन ट्राइंगल, दो ट्राइंगल दिख रहे हैं मेरे को, अभी मैं ये छोटा वाला ट्राइंगल लिया है, ये वाला ट्राइंगल लिया है, ठीक है, मैंने शेड कर दिया, आपको डॉट लगा दिया तो समझ में आ गया होगा। In this triangle we can say in triangle A I B tan 45 degrees, हाँ जी, tan, बताओ बोलो बोलो, tan 45 degrees equals to perpendicular upon base, मतलब h upon x, h upon x मतलब 1 equal to h upon x, मतलब x equal to h। ये मिल गया मेरे को पहला रिश्ता। नाउ इन ट्राइंगल, दूसरा ट्राइंगल बोलना कौन सा है, F A B, in triangle A F B, in triangle A F B, ठीक है, जैसे हमने ए आई बी कंसिडर किया था, अब ए एफ बी कंसिडर करेंगे। ए एफ बी हम कहेंगे tan 30 डिग्रीज, बोलो tan 30 degrees, perpendicular upon base, perpendicular h है, एच, और बेस क्या है 10 प्लस एक्स, किस किस को आ गया समझ में, h upon 10 plus x, base क्या है पूरा का पूरा ये, तो 10 प्लस एक्स ऐड हो जाएगा, ठीक है क्या। अब मैं tan 30 डिग्री बोल दूं तो 1 by under root three equals to h upon 10 plus x, मतलब 10 प्लस एक्स किसके इक्वल आ गया, h अंडर रूट थ्री, ठीक है। ये जो है ये मल्टीप्लाई हो गया रूट थ्री से, h रूट थ्री। अब x क्या है, x की वैल्यू h है, तो इसको उठा करके यहां पर हम पुट कर देते हैं, तो 10 plus h is equals to h root three, 10 को अकेला छोड़ दो, ये आ गया h under root three minus h, मतलब 10 equals to h common bracket में अंडर रूट थ्री माइनस वन, ठीक है, मतलब h कितना आ गया, root three minus one, ten के नीचे चला जाएगा, that means h equals to 10 upon under root three minus one. लेकिन ऐसे छोड़ देंगे क्या, बिल्कुल भी नहीं, इसको हम रेशनलाइज करेंगे किससे, root three plus one upon root three plus one से, तो कितना आ गया देखो, 10 ब्रैकेट में रूट थ्री प्लस वन और अपॉन क्या आ जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, है ना, a square minus b square मतलब थ्री माइनस वन और थ्री माइनस वन होता टू, ये लिख दिया टू, ये आ गया फाइव और bracket root three plus one, two one two five ten cancel, ये टू इज फाइव से ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब ये आ गया इतना आंसर। अब मैं क्या करूंगा, क्या आंसर को हम यहीं छोड़ देंगे क्या? ये आ गया फाइव इंटू, हाँ ये जो रूट थ्री है इसको आप लिखोगे one point seven three two plus one, that means ये आ गया five into two point seven three two, और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे फाइव टू ज़ा टेन है ना, फाइव थ्री ज़ा fifteen, one sixteen, five thirty five, thirty six, five two ten, thirteen, thirteen point six six है ना, यह आ गया थर्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर्स मेरा आंसर आ गया एच, ठीक है।